दोस्तों, जिस तरह से axie infinity बढ़ा है, क्या कोई ऐसा कोइन है जो आने वाले टाइम में ठीक इसी रफ्तार से बढ़ सकता है? जैसे कि आप सब जानते हैं कि axie infinity जो है वो 94 डॉलर तक उसने टच किया था। क्या आपको पता है कि 52 वीक का इसका जो लो है वो 0.12 डॉलर है, यानी कि अराउंड दस रुपये, और आज ये छः हज़ार रुपये चल रहा है। तो क्या ऐसा कोई टोकन है? आज की वीडियो में मैं आपको इसी के टोकन के बारे में बताऊंगा और बताऊंगा कि कैसे आप इसको खरीद सकते हैं। तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। इस टोकन का नाम है Star Atlas. फिलहाल ये जो अभी चल रहा है 0.2 डॉलर के आसपास चल रहा है और आने वाले टाइम में ये axie infinity की तरह ही बूम कर सकता है, क्योंकि जो इनके जो गेमिंग है उसकी जो ग्राफिक है वो इतना ज़्यादा हाई क्लास है। यदि आप इसको देख रहे हैं, जैसे आप इस वीडियो में देख रहे हैं, ये इतना हाई क्लासिंग है, इसके जो करेक्टर है वो ही बहुत शानदार हैं और जो इसकी टीम है वो बहुत ही ज़्यादा वर्क कर रही है। और आने वाले टाइम में आपको जितनी बड़ी बड़ी एक्सचेंज है उनके ऊपर सबके ऊपर ये लिस्ट होता हुआ दिखेगा। फिलहाल जो उसका रेट कम है उसका रीज़न ये है केवल मात्र गिनी चुनी दो तीन ही ये ऐसी ऐप है जिसके ऊपर ये लॉन्च है। तो आज के वीडियो में आपको ये बताऊंगा किस तरह से आपको इसको खरीदना है। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर देना, अभी चैनल को हिट करें ताकि आपको आगे ऐसे प्रोजेक्ट मिलते रहे जो आप शुरुआत में ही गेन कर पाए। तो दोस्तों देखते हैं वीडियो को। तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपने प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पे जाने के बाद ftx आपको सर्च करना है। ये एक ऐसा एक्सचेंज है जिस पे आप फॉरेन कंट्री के आप जो शेयर्स हैं वो तक भी ले सकते हैं, जैसे टेस्ला, फेसबुक के भी शेयर आप इस इस एक्सचेंज के अंदर ले सकते हैं। और ये बहुत ही फेमस एक्सचेंज है, बट इस एक्सचेंज को आप यूज़ करने का जो तरीका है वो काफ़ी डिफिकल्ट है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, मैं सारे स्टेप इसमें आपको बताऊंगा। फिर आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। उसके बाद नीचे आपको रजिस्टर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे रजिस्टर पे ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपको ईमेल आईडी डालनी है, पासवर्ड अपना सेलेक्ट कर सकते हैं और refferal code जरूर डालिए। यदि आपको साइन अप बोनस चाहिए तो इसके लिए refferal code जानना पड़ेगा जो आपकी स्क्रीन के ऊपर है, जरूर डालिएगा। फिर इसके बाद ये ओपन हो जाएगा, आप जब रजिस्टर हो जाएंगे फिर लॉगिन करके आपको यहाँ पर आना है। फिर इसमें दो टाइप की केवाईसी होती है, सबसे ज़्यादा दिक्कत यहीं पर आती है दोस्तों। तो आपको करना क्या है, अभी आप स्टेप वन केवाईसी को फॉलो कीजिएगा। तो इसमें सिंपल अपना नाम डालना है, जो आप अपना नाम डाल सकते हैं, अपनी कंट्री डाल सकते हैं, जिस कंट्री से है, इंडिया से, पाकिस्तान से, श्रीलंका, जो भी आपकी कंट्री है वो आप इसमें डाल सकते हैं। उसके बाद आपको दोस्तों क्या करना है, अपना नाम इसमें क्लियर, इसमें जो नाम डालेंगे वो आपको पूरा मेंशन करना है कि मिडिल नेम और लास्ट नेम जो आपका आधार कार्ड में वो ही डालना है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ डालनी है, जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है। स्टेट डालना है, जैसे न्यू दिल्ली है तो न्यू दिल्ली डाल देंगे। डेट ऑफ बर्थ में दोस्तों आपको याद रखना है कि ये जो डेट ऑफ बर्थ है ये आपकी आधार कार्ड से मैच होनी चाहिए। जो भी डेट ऑफ बर्थ आप डालेंगे वो बिल्कुल एक्यूरेट होनी चाहिए। तो आप इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं, इसमें ऑप्शन डाल के। और जैसे मैंने अपनी डेट ऑफ बर्थ डाली है इकतीस बारह उन्नीस सौ पचानवे, तो इसमें मैंने मेंशन कर दिया। इसके बाद करना क्या है, नीचे आना है, यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, जो भी आपका दस अंकों का मोबाइल नंबर है वो आपको डालना है। जैसे ही आप इसमें रिक्वेस्ट फॉर एसएमएस करेंगे, आप इसको क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन पे एक ओटीपी आएगा। ओटीपी आने के बाद आपको यहाँ पर ओटीपी डालना है। इसके लिए आप वेट कर सकते हैं, जो ओटीपी है वो एक दो मिनट के भी ले सकता है, और अगर नेटवर्क इशू नहीं है तो एकदम से आपके पास ओटीपी आ जाएगा। जैसे मेरे पास ओटीपी आ गए हैं, मैंने इसको कॉपी कर दिया और मैंने इसको यहाँ पर पेस्ट कर दिया। पेस्ट करके मैंने इसको यहाँ पर डाल दिया। इसके बाद दोस्तों क्या करना है, यहाँ पर आपने इसको पेस्ट कर दिया। फिर आपको सबमिट इन्फॉर्मेशन पे जाना है। जैसे ही आप सबमिट इन्फॉर्मेशन पे क्लिक कर देंगे दोस्तों, सबसे बड़ी बात यहाँ पर आपको समझनी है, काफ़ी ऐसे लोग हैं जो यहाँ पर आके कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें क्या करना है, और FTX exchange जो है वो काफ़ी ज़्यादा सिक्योरिटी लेती है। तो इसको वीडियो को एंड तक जरूर देखना, और जिन जो अभी है नए इस चैनल के ऊपर तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो लाता रहूँगा। तो दोस्तों इसमें फिर आपके होने के बाद आपको सिंपली होम पे जाना है। होम पे जाने के बाद आप इसमें देखेंगे कि आपका जो ये आपका जो FTX का अकाउंट है वो बन चुका है पूरी तरह से। उसके बाद आपको आपको बस इतना ही करना है। इसमें जो आपका पहला स्टेप रहेगा केवाईसी का, उसमें दस हज़ार तक की जो विड्रॉल है वो आप कर सकते हैं। जो नीचे दिख रहा है ये सेकंड केवाईसी, इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। फिर आपको करना क्या है, आपको अपने एसेट्स पे ऊपर आना है, यहाँ पर ट्रोन सर्च करना है। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट ये चीज़ है, ये टू एफ ए वेरिफिकेशन मांगता है जो गूगल ऑथेंटिकेशन पे होती है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पर जो आपको की दिख रही है इसको कॉपी कर लेना है। जैसे ही आप इसको कॉपी करेंगे और आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पे आपको सर्च करना है गूगल ऑथेंटिकेशन। मैंने तो डाउनलोड कर रखा है और इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। गूगल ऑथेंटिकेशन ऑन करने के बाद आपके सामने ये ऑप्शन खुल जाएगा। इसमें आपको आपको करना क्या है, आपको दोस्तों यहाँ पर एक की दिख रही हो गई, उसके बाद प्लस के ऑप्शन में क्लिक करना है। फिर यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा की का, जो आपने वहाँ से की थी वो उसको यहाँ पर पेस्ट करना है। सिक्योरिटी कारण मैं आपको दिखा नहीं पाऊँगा। और उसके बाद आपका ये जो गूगल ऑथेंटिकेशन है पूरा हो गया। वहाँ से कोड उठाना है, कोड को आपको अपने यहाँ पर डाल के रखना है, जो भी आपका कोड है वहाँ से, और उसको कॉपी करके आपको यहाँ पर पेस्ट करना है। सिंपल आपको बस यही करना है इसके अंदर। अब मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप इसको अपने बाई कर सकते हैं। अब आपका जो ये FTX का अकाउंट है ये बन गया है प्रॉपर तरीके से। अब आप अपना यहाँ पर विड्रॉल, डिपॉजिट सब कुछ कर सकते हैं। अपने FTX के अकाउंट पे आप टेस्ला, फेसबुक तक की आप जो शेयर्स होते हैं बाहर की कंट्री के वो भी यूज़ कर सकते हैं। ये सबसे बेस्ट पॉइंट है, बट उसके लिए वेरिफिकेशन ज़्यादा होगा। तो आपको क्या करना है, TRX पे डिपॉजिट करना है। डिपॉजिट के ऑप्शन पे आपको जाना है, उसे कॉपी करना है। फिर आप वज़ीर एक्स पे जाइए। अपने वज़ीर एक्स पे जाने के बाद जो आपका TRX है आपको उसको सेंड करना है। TRX आपने सेंड कर दिया जो आपके पास अकाउंट में पड़ा था। मेरे पास यहाँ पर 71 TRX थे, तो मैंने उसको अपना सेंड कर रहा हूँ। तो मैंने सबसे पहले यहाँ पर गया ftx के अकाउंट पे और जो डिपॉजिट का ऑप्शन है इसको क्लिक करके यहाँ से मैंने इसको कॉपी कर लिया। सिंपली आपको करना क्या है, ट्रोन पे जाना है। ट्रोन पे जाने के बाद डिपॉजिट के ऑप्शन को क्लिक करना है और वहाँ से जो एड्रेस है उसको सेव कॉपी कर लेना और आपको एक दो बार चेक ज़रूर करना है कि आपका जो एड्रेस है वो सेम टू सेम है या नहीं। इसको यहाँ पर पेस्ट करना है। फिर जो भी अपना एड्रेस है उसको दो बार तीन बार आप ज़रूर चेक कर लें, क्योंकि ब्लॉकचेन में एक बार जो चीज़ चली जाती है वो वापसी नहीं आती। फिर विड्रॉल ऑल पे क्लिक करना है और नीचे डालना है I N V. इसका पाँच मेरा जो टी आर एक्स है वो कटेगी इसकी फ़ीस। उसके बाद ओ टी पी आएगा आपके मोबाइल नंबर पर, ओ टी पी डाल देना है दोस्तों। ओ टी पी आने में आपका बीस से तीस सेकंड का टाइम लगेगा। जैसे ही आपके फ़ोन पे ओ टी पी आ जाएगा आपको यहाँ पर ओ टी पी डालना है। उसके बाद आपको ओ टी पी डालने के बाद आपको ऑथेंटिकेशन जो जस्ट इसके नीचे है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। सिंपल एक क्लिक करने के बाद आपके पास ये आ जाएगा कि अप्रूव करना है आपको ईमेल आईडी के ऊपर। आप अपनी ईमेल आईडी के ऊपर जैसे ही जाएंगे और वहाँ पर एक एसएमएस आ जाएगा एफ वज़ीर एक्स की तरफ से कि आपका जो ये विड्रॉल है ये आप नहीं कर रहे हैं या कोई हैकर तो नहीं है। तो आपको इसको क्या करना है दोस्तों, आपको इसको क्लिक करना है और सिंपली आपको नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद आपको इसको अप्रूव करना है कि ये वेरिफिकेशन मेरे द्वारा ही की गई है। जैसे ही आप इसको वेरीफाइड कर लेंगे तो मात्र केवल जो टीआरसी की जो ब्लॉकचेन है वो बहुत ही कम टाइम लेती है, इसलिए हम टीआरसी को यूज़ करते हैं। और टीआरसी को ट्रांसफ़र करने में वज़ीर एक्स से तो पाँच टीआरसी लगते हैं, बल्कि बाइनांस में केवल एक ही लगता है और काफ़ी जगह तो ये फ्री भी है। तो दोस्तों आपको सिंपली करना क्या है, टीआरएक्स को जैसे आप इसको सेंड करेंगे आपको वेट करना है पाँच मिनट का, ज़्यादा नहीं, पाँच मिनट का केवल आपको वेट करना है। जैसे पाँच मिनट आपके पूरे हो जाएंगे तो आपके जो अकाउंट है उसमें टीआरएक्स आपको दिख जाएगा। तो जैसे इसमें टीआरएक्स आ गया तो हमको इसको क्या करना है, हमको इसको बेचना है। हम इसको बेचना इसलिए है क्योंकि हमको यूएसडीटी की फॉर्म में चाहिए, क्योंकि जो Star atlas है उसको ख़रीदने के लिए आपको यूएसडीटी चाहिए और यूएसडीटी हमको टीआरएक्स बेचने के बाद आई है। तो आपको दोस्तों करना क्या, आपको कंफर्म कर देना है यूएसडीटी को सेल करने के। जैसे ही आप सेल के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, मार्केट रेट में जाके आप दो ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं, लिमिट या मार्केट। मैंने मार्केट रेट पे जाके इसको करा है। फिर आपको सर्च करना है atlas. atlas को जैसे आप सर्च करेंगे यूएसडीटी की फॉर्म में आपको बाई करना है, क्योंकि आपके पास जितने भी हैं टोकन वो यूएसडीटी की फॉर्म में है। अभी आपके पास यूएसडीटी पड़ी है, तो इसके लिए आपको सिंपली करना क्या है, यहाँ पर ऑप्शन है मार्केट रेट और लिमिट रेट। आपको अपने जितनी भी यूएसडीटी है उसको हंड्रेड परसेंट पे क्लिक करना है और हंड्रेड परसेंट पे क्लिक होने के बाद आपके पास पता चल जाएगा कि आपके पास फाइव डॉलर की, मेरे पास जो अभी पैसा पड़ा है वो फाइव पॉइंट समथिंग पड़ा है, इसलिए मैंने फाइव डॉलर करा है और मेरे पास थर्टी आ जाएगा। ये मार्केट रेट पे जाने के बाद देखिए आप देख रहे हैं कि पाँच डॉलर में थर्टी जो atlas token है वो आए हैं। मैं अभी फ़िलहाल कम ही इन्वेस्ट कर रहा हूँ, केवल ये वीडियो बनाने के लिए मैंने इसके अंदर इन्वेस्ट करे है। अभी आने वाले टाइम में मैं इसमें और भी इन्वेस्ट करूँगा। तो दोस्तों आपको करना क्या, आपको refferal code जरूर डालना है ताकि आपको साइन अप बोनस मिल सके।
दोस्तों यदि आप वीडियो यहाँ तक देख चुके हैं तो इसका मतलब ये है कि आपको ये वीडियो पसंद आई है। वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आने वाले टाइम में मैं आपको ऐसे ऐसे टोकन बताऊंगा जो अभी तक बूम नहीं हुए हैं और जो मार्केट में सबसे अलग टोकन है जिसके बारे में और यूट्यूबर आपको नहीं बताएंगे। तो वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब।